हाई फ्रेंड्स इस वीडियो हम बात करने वाला हूँ Micromax in one smartphone के बारे में India launch date confirm हो चुका है 19 मार्च को इस smartphone को इंडिया में launch किया जाएगा Flipkart दोर आप इस smartphone को खरीद पाएंगे Micromax in one smartphone को इंडिया में budget segment में launch किया जाएगा इस smartphone का already काफी सारा specification online leak हो गया है जो आगे आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में आपको Micromax in one smartphone का जो भी information अब तक सामने है वो सब कुछ आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ यह वीडियो कर आपको पसंद देगा तो वीडियो को लेक शेयर कर दियेगा चाहां पर पहले बढ़ाएं तो चाहां आपको सबस्क्राइब कर लिजएगा बेल एकन को प्लास्टिक बैग दियेगी आप देख सकते हैं दोस्तों रेर साइड में आपको ट्रिपल कामरा सेट अप दियेगे है उसके लबा दोस्तों आपको रेर साइड में एक फिचकल फिंगर बिंट देगे है फ्रेंट साइड में दोस्तों आपको एक सिंटर पंचोल वाले डिस्पलेय मिलने वाला है जाब अपसे गर बात करूँ दोस्तों बैटरी के बारे में स्मार्टफोन में आपको आप ओफ दो बॉक्स स्टॉक अंड्रोइड 11 मिलने वाला है अब टू 6GB आपको यहां पर राम मिलने वाला है उसके लबा आपको 128GB इंटरनल स्टोच के साथ आने वाला है बात करते हैं दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो माइक्रो मेक्सीन 1 स्मार्टफोन में आपको 6.67 इंच का आपको एक IPS डिस्प्ले मिलने वाला है विद फुल इस्टी पलस रेजूलेशन के साथ आएगा आपन到 ने दोस्तों आपको टॉप के सेंटर में एक सिंगल पंच होल दिए गया है और अफ चिरे आपको मेक्रो मेक्सीन 1 आपको 8 मेगा पिक्सल का मिलने वाला है और आप वाले बात करते हैं प्राइच के बारे में तो Micromax in 1S smartphone को up to 6GB RAM के साथ लांच किया जाएगा उसकलाव आपको यहाँ पर 128GB internal storage मिलने वला है बहुत ज्यादा chances है दोस्तों कि आपको यहाँ पर 4GB RAM वरिंड भी दिखने को मिलेगा प्राइज जो expect किया जा जा रहा है दोस्तों Micromax in 1S smartphone का जो starting price इंडिया में हो सकता है दोस्तों 9 और 10 जरपे के आसपा से शभू हो सकता है इंडिया में 19 मार्च को इस smartphone को इंडिया में launch किया जाएगा flip card और इस smartphone को sell किया जाएगा तो Micromax in 1S smartphone के रिगार्डिंग दोस्तो अब तक यही information सामने आए था जो मैंने आपको वीडियो बता दिया है उमीद करता हूँ दोस्तो आपको वीडियो पसंद है होगा मिलता हूँ अब से किसी और वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद